नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको एक नए पोर्टल के बारे में जिसका नाम है अंकुश डिजिटल मार्केटिंग। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या है ये पोर्टल, कैसा दिखता है, इसका डैशबोर्ड, कौन कौन से इसमें सर्विसेज हैं और कितना मिलेगा आपको कमीशन, साथ ही कितना लगेगा इसमें आईडी का कॉस्ट, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो भी वीडियो लाऊं उनका नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो अब चलिए बात कर लेते हैं अंकुश डिजिटल मार्केटिंग पोर्टल के बारे में। तो यहाँ पे कौन-कौन सी सर्विसेज हैं इसे हम पहले देख लेते हैं। यहाँ पे पैन कार्ड की सर्विस है जो कि NSDL के माध्यम से है, यानी आपका जो पैन कार्ड बनेगा वो NSDL के थ्रू से ही बनेगा। AEPS की सर्विसेज है, यानी आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम, आप फिंगरप्रिंट लगा के अंगूठे का निशान से किसी का भी पैसा विड्रॉल कर सकते हैं या बैलेंस चेक कर सकते हैं। मनी ट्रांसफ़र है, बिल पेमेंट है और बहुत सी सर्विसेज इसमें अवेलेबल है। ठीक है, तो अब देख लेते हैं कमीशन क्या मिलेगा यहाँ पे। तो NSDL के लिए यहाँ पे पैन कार्ड का चार्ज है रिटेलर के लिए एक सौ सात रुपये, यानी अगर आप यहाँ से पैन कार्ड का एप्लीकेशन करेंगे तो आपको एक सौ सात रुपये पेमेंट करने पड़ेंगे। ठीक है, और इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर कमीशन है दो रुपये, मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर कमीशन है एक रुपये, उसके ऊपर जो है उसे एक रुपये मिलेंगे एक एप्लीकेशन के लिए। AEPS की यहाँ हम बात कर ले तो पाँच सौ रुपये से नौ सौ निन्यानवे रुपये तक यहाँ पे रिटेलर को एक रुपये मिलेंगे, उसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर को अलग से बीस पैसे मिलेंगे, मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर को दस पैसे मिलेंगे और उसके ऊपर दस पैसे का कमीशन जाएगा। एक हज़ार से चौदह सौ निन्यानवे रुपये तक दो रुपये चालीस पैसे, पंद्रह सौ से एक सौ एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक तीन रुपये साठ पैसे, दो हज़ार रुपये से दो हज़ार चार सौ निन्यानवे तक पाँच रुपये दस पैसे, दो हज़ार पाँच सौ से दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक पाँच रुपये साठ पैसे, तीन हज़ार से तीन हज़ार निन्यानवे रुपये तक तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक आठ रुपये और चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक नौ रुपये रिटेल का कमीशन मिलेगा। इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर को बीस पैसा मिलेगा, मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर को बीस पैसा मिलेगा और उसके ऊपर का दस पैसा मिलेगा। इसके बाद मनी ट्रांसफ़र की हम बात करें तो यहाँ पे चार्ज लगता है। ठीक है, चार्ज कितना लगेगा तो आपको कस्टमर से चार्ज लेना है दस रुपये मिनिमम, या फिर जो भी ट्रांजेक्शन अमाउंट होता है उसका वन परसेंट जो भी ज़्यादा है। ठीक है, और रिटेलर को एक एक रुपये से हज़ार रुपये तक अगर मनी ट्रांसफ़र करना हो तो उसके लिए तीन रुपये चालीस पैसे चार्ज देने पड़ेंगे, यानी वैलेट से एक्स्ट्रा कटेगा। और ये जो अमाउंट कटेगा इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन होगा बीस पैसे, मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर को दस पैसे और उसके ऊपर जो है उसे दस पैसे मिलेंगे। तो इसी प्रकार से हज़ार रुपये से दो हज़ार रुपये तक रिटेलर को देने होंगे चार रुपये, दो हज़ार से तीन हज़ार तक ग्यारह रुपये, तीन हज़ार से चार हज़ार तक सोलह रुपये पचास पैसे, चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक चौबीस रुपये पचास पैसे और पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा होने पर तीस रुपये यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर को सॉरी रिटेलर को देने पड़ेंगे। डिस्ट्रीब्यूटर कमीशन इसके ऊपर अलग से है बीस पैसे से डेढ़ रुपये तक, और मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर कमीशन अलग से है दस पैसे से डेढ़ रुपये तक, उसके ऊपर भी कमीशन अलग से है दस रुपये से डेढ़ रुपये तक। ठीक है, अब चलिए हम देख लेते हैं पोर्टल को कैसा दिखता है इनका डैशबोर्ड। तो ये लॉगिन करने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको डैशबोर्ड। यहाँ पे सर्विस आप देख सकते हैं, AEPS की सर्विस है, और डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र की सर्विस है और पैन कार्ड की सर्विस है। ये जो पैन कार्ड की सर्विस है ये आपको अलग से NSDL की आईडी नहीं मिलेगी। ये जो पोर्टल है यहीं पे आप पैन कार्ड का एप्लीकेशन कर पाएंगे, लेकिन पैन कार्ड जो इशू होगा, रिसीप्ट जो जनरेट होगा वो NSDL के माध्यम से होगा, ठीक है। पूरा आपको यही फॉर्म फिलअप करना है। फिर यहाँ पे फोटो, आधार, जो भी डॉक्यूमेंट है आप उसे स्कैन करके अपलोड कर दे, सिग्नेचर कर दे और फॉर्म का पीडीएफ अपलोड कर दे, फिर सबमिट करके पेमेंट कर दे, आपका पैन कार्ड का एप्लीकेशन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र है, यहाँ पे किसी भी मोबाइल नंबर डाल के आप वहाँ पे मनी ट्रांसफ़र के मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके लिए मोबाइल नंबर मैंडेटरी है कस्टमर का। और AEPS यहाँ पे सर्विस है, है जहाँ पे आपको दो डिवाइसेस मिलती है काम करने के लिए। यहाँ पे सिर्फ दो ही डिवाइस का आपको सपोर्ट मिलेगा, एक है मॉर्फो का, दूसरा है मंत्रा का। तो यहाँ से आप AEPS की सर्विस का भी काम कर सकते हैं, ठीक है। रिपोर्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जो भी आपका ट्रांजेक्शन का रिपोर्ट है, फंड के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, और कोई परेशानी हो सपोर्ट के लिए आप टिकट वगैरह यहाँ से रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल यही है पोर्टल। अब बात कर लेते हैं इसकी कॉस्टिंग की। तो यहाँ पे इसकी कॉस्टिंग लगेगी, जो भी कॉस्टिंग है अभी पंद्रह पाँच तारीख से पच्चीस तारीख तक अक्टूबर में इनका ऑफर चल रहा है, जहाँ पे रिटेलर के लिए कोई चार्ज नहीं लिया जाता या, लिया जाता है, यानी रिटेलर रिटेलर बनेंगे तो आपको एक पैसा नहीं देना है। ये पूरा रिटेलर पोर्टल फ्री है आपको। कब तक? तो 25 अक्टूबर 2019 तक, ठीक है। और लेना कैसे है तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, मोबाइल नंबर है, व्हाट्सअप है, आप यहाँ पे कांटेक्ट कर ले और जो भी आपकी क्वेरी है उसको यहाँ पे पूछ सकते हैं। उसके बाद आपको जमता है तो आप ये पोर्टल ले सकते हैं। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो अंकुश डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, जय भारत।